Hello and welcome to the studio members. IndusInd bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था और इसको ट्रेड करने से पहले अपने पब्लिक ग्रुप पर हमने इसको मॉर्निंग में शेयर कर दिया था। एक्चुअली इंडसइंड बैंक के अंदर देखिएगा आप, इसको और थोड़ा सा जूम आउट करते हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स को रिफ्लेक्ट होने देते हैं। ये देखिए ओवरऑल यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमें देखने को मिले थे प्रीवियस कई दिनों से ज़्यादा की, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कई दिनों से ज़्यादा की वॉल्यूम का ब्रेकआउट आज के दिन हुआ था। और इंडसइंड बैंक बहुत अच्छी तरह से इसने एक सपोर्ट लिया था अपने एक आइडेंटिफाइड लेवल पर, यहाँ पर 27 पर। और आज जिस लेवल पर हमने अपने टारगेट्स बुक किए थे वो लेवल भी हमारी एनालिसिस के अकॉर्डिंग अपने एक रेजिस्टेंस पॉइंट पर फॉर्म हुई थी। ये जो लो कैंडल आप देख रहे हो जहाँ पर हमने अपनी लाइंस को मार्क कर रखा है बिल्कुल हाई पर, ये मेरे एंट्री पॉइंट्स थे डाउन साइड की तरफ। एट ट्वेंटी एट पर हमने लगभग यहाँ पर एंट्री ली थी। एंड ये जो लो आप देख रहे हो प्रीवियस डेज में भी इन्हीं लेवल्स पर सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस लिए थे मार्केट में, ये वाले पॉइंट्स, ये और ये वाले। आज एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर ये कैंडल फॉर्म हुई है और कंफर्मेशंस के बाद हमने यहाँ से अपनी एग्जिट कर दी थी बिकॉज इंडसइंड बैंक काफ़ी ज़्यादा चल चुका था। यहाँ पर हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो एंटर करते हैं इसके अंदर अपने passwords. So zero perfect to log in. Okay, so position book order book open करते हैं। चलिए, सो ऑर्डर बुक में परफेक्ट ओवरऑल देख सकते हैं 500 क्वांटिटीज़ के साथ हमने आज का ट्रेड अपना ये एग्जीक्यूट किया था। अप साइड में हमारे ये सेलिंग्स के ऑर्डर थे और डाउन साइड की तरफ ये मेरे बाइंग के ऑर्डर हैं। यहाँ पर जो हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था 828.90 पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और सारी क्वांटिटीज़ हमारी एक्टिवेटेड हो गई थी 828.90 पर। सो परफेक्ट एग्जीक्यूशन था एक तरह से हमारा ये। पेज को एक बार हम लोग रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके परफेक्ट। intraday के सेशन के अकॉर्डिंग देखते हैं तो थोड़ा सा हम लोग को कॉम्प्लिकेशंस लगते हैं, बट हायर टाइम फ्रेम पर जब हमने प्राइस को एनालाइज किया तो बहुत सही लेवल पर हमको मिला था। पोजीशन बुक ओपन करते हैं। सो परफेक्ट ओके, ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है थर्टीन थाउजेंड प्लस के आसपास का लगभग लगभग प्रॉफिट था। एंड <laughs> अभी हम चल करके इसको charts पर देखते हैं, higher and lower time frames को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। Okay, so thank you. And charts के ऊपर एक फॉर्मेशन है जिस फॉर्मेशन को हम लोग देखेंगे और इसको बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे वॉल्यूम्स के बेसिस पर। अब अगर हम इंडसइंड बैंक को ट्रेड करना चाहें तो देखिए यहाँ पर कितनी सारी ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं। कम से कम ये स्टॉक वन परसेंट से ज़्यादा का मूव हमें अप और डाउन साइड की तरफ दिखा रहा है। लेकिन हमेशा हम ये बात बोलते हैं, सभी लोगों से बोलते हैं कि किसी भी चार्ट को आपको ट्रेड करना है, हमेशा एक लेवल पर आ जाने के बाद ही उस स्टॉक को आपको ट्रेड करना होगा। इंडसइंड बैंक को ट्रेड करना है, एक्सिस बैंक को ट्रेड करना है, रिलायंस को ट्रेड करना है, एशियन पेंट को ट्रेड करना है, किसी भी स्टॉक को आपको ट्रेड करना है, आपको करेंसी पेयर्स को ट्रेड करना है, आपको क्रूड ऑयल को ट्रेड करना है, आपको banknifty को भी इवन ट्रेड करना है, हमेशा एक लेवल पर आ जाने के बाद आपको ट्रेड करना होगा। banknifty के भी आप अगर चैनल पर आप जुड़े हुए हो मेरे TELEGRAM CHANNEL पर, तो आपको आपको मालूम होगा कि banknifty के लेवल्स भी हम देते हैं, लेकिन रोज़ नहीं देते। जब जब हमको लगता है कि वो अपने एक लेवल पर है, वो अपने एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल पर है, तब हम उसको अपने ग्रुप में शेयर करते हैं। अब वो चाहे प्राइवेट ग्रुप हो चाहे पब्लिक ग्रुप हो, मेरा दोनों में ही एक ही चीज़ है यहाँ पर जो हम क्लियर करना चाहते हैं कि किसी भी स्टॉक को आपको ट्रेड करना है ना, हमेशा वेट करना होगा। एक पंक्चुअल ट्रेडर, एक प्रोफेशनल ट्रेडर कभी भी इन बिटवीन ट्रेड नहीं करेगा। बस ग्रीन कैंडल देख ली बाई, रेड कैंडल देख ली शॉर्ट, कभी भी ऐसा नहीं करेगा। जितने भी मेरे वीडियोस हैं सभी में हम हर बार ये चीज़ क्लियर करने की कोशिश करते हैं। जितने भी प्रॉफिट्स वगैरह आप देखते हो, ये ऐसे ही नहीं कि इन बिटवीन ट्रेड हो गया हमने एग्जीक्यूट कर दिया। हमेशा एक सही रेंज, हमेशा एक सही लेवल का वेट करना पड़ता है किसी एक छोटे से छोटे ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के लिए भी। इंडसइंड बैंक ने ट्रेड करना चाहते तो हम इसको ट्रेड करते, बट लेवल नहीं था मेरे, तो हम इसको ट्रेड नहीं कर सकते। एक लेवल पर आ जाने का हमने इसके अंदर वेट किया। अब जैसे बैक में आप देखोगे इन सभी लाइन्स को चलिए हम डिलीट कर देते हैं। आप प्रीवियस डाटा जब इसका चेक करोगे तो यही रेंज हमारी सेम रेंज एक सपोर्ट है इंडसइंड बैंक का, ये एक सपोर्ट पॉइंट है। देखिए ये ये और आज जो मार्केट गई है वहीं पर गई, पूरी तरह से ये एक सपोर्ट लेवल है। हमने क्या किया कि इंडसइंड बैंक को एक सपोर्ट लेवल पर आ जाने का वेट किया। प्रीवियस सपोर्ट्स को ब्रेक करके देखिए मार्केट नीचे की दिशा में आई है, यहाँ से भी देखिए ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ गई है, और अभी ये इसके सपोर्ट लेवल्स आज की मार्केट को देखते हुए, सेक्टर को देखते हुए और निफ्टी 50 को देखते हुए हमने इंडसइंड बैंक को ट्रेड किया। एक अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको ये देकर के गया। ओवरऑल यहाँ पर अगर हम लोअर टाइम फ्रेम्स पर आते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर कितना बड़ा वॉल्यूम का ब्रेकआउट आज के दिन हुआ था, बिकॉज वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी कहीं पर भी नहीं हो जाएंगे, जहां मर्जी वहीं पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। एक इंपॉर्टेंट जोन होगा, इंपॉर्टेंट लेवल होगा, वहीं पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। ये जितनी बड़ी वॉल्यूम आई है ये कोई रिटेल ट्रेडर नहीं ला सकते, हमेशा ये बड़े investors ही होते हैं जो कि इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स लेकर के आते हैं। इतनी हैवी वॉल्यूम, इतना हैवी प्राइस मूवमेंट ये शो करता है कि जो रेंज आपने मार्क करके रखी है एक्चुअली ये एक सपोर्ट या फिर एक्चुअली ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है या फिर एक इंपॉर्टेंट जोन है। वो आइडेंटिफाई करना हमारा काम होता है कि कौन सा एक हायर टाइम फ्रेम पर इंपॉर्टेंट जोन होता है और लोअर टाइम फ्रेम्स पर कौन से इंपॉर्टेंट जोन्स होते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि प्राइस ने जब यहाँ पर एक लो लगाया था, कितने लोज लगे हैं यहाँ पर हमारे, वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। एक लो मेरा ये है, अगेन एक लो ये लगा, फिर से एक लो ये लगा। लोज देखिए अप साइड की तरफ शिफ्ट होते चले जा रहे हैं, एक भी लो, इवन सिंगल लो भी मेरा ब्रेक नहीं हुआ है और प्राइस मॉर्निंग से ही अपने हाइस को ब्रेक कर रहा है। एक ये हमारी कैंडल फॉर्म हुई, हमारा जो फर्स्ट टारगेट जो हम इसके अंदर अपना लेकर के चल रहे थे कि जैसे ही प्राइस यहाँ पर निकलेगा ना, हम इसके अंदर से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। बिकॉज ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो ये इस कैंडल का जो मूव है आपको फाइव परसेंट, फोर परसेंट के लगभग ये मूव है इस कैंडल का, सिंगल एक कैंडल का। तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि प्राइस में एक साइडवेज मोमेंटम आपको देखने को मिले। बट कंफर्मेशंस कुछ इस तरह की थी, वॉल्यूम्स इवन इतनी ज़्यादा आई थी कि साइडवेज होने के चांसेस थोड़े बहुत कम थे। और अब ये इंडसइंड बैंक है, इंडसइंड बैंक इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स के साथ शांत नहीं रह सकता। ये नहीं है कि इसके अंदर हमने ओवर कॉन्फिडेंट हो, ओवर कॉन्फिडेंट होकर के विदाउट स्टॉप लॉस काम किया, कॉन्फिडेंस के साथ एक सही एनालिसिस के साथ इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया। यहाँ पर जो स्टॉप लॉस हमने लगाया eight twenty three point one zero पर मेरे स्टॉप लॉसेस थे। प्राइस देखिए क्या किया है, अपने लोस को प्रोटेक्ट किया और हाइस को ब्रेक किया है। ये वाली जो मेरी कैंडल थी, ये ग्रीन कैंडल आप देख रहे होंगे, नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल, इस रेंज पर अपनी एंट्री हुई थी और स्टॉप लॉसेस के लिए हमने eight twenty three point one zero की रेंज का यूज़ किया था। टारगेट्स जो हमने लगाए थे हायर टाइम फ्रेम पर, ये वाली कैंडल मेरी बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल थी, ये कैंडल जिसने आज का हाई लगाया था। हाई लगा देने के बाद में प्राइस देखिए उस रेंज के फिर ऊपर नहीं जा पाया दोबारा, उस रेंज के अंदर ही आ गया। तो हमने क्या किया है लास्ट में कि जो अपने प्रॉफिट्स थे इन रेंजेस के पास में बुक कर लिए थे। ये वाली जो मेरी कैंडल फॉर्म हुई थी, यहाँ पर रेजिस्टेंस के पास में वॉल्यूम्स की जो एक्टिविटीज़ हुई थी, वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस के बाद हमने क्या देखा था कि वॉल्यूम्स अगर ब्रेकआउट्स नहीं होता है, वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट नहीं होता है, क्योंकि बायर्स ही यहाँ पर नजर आ रहे हैं सिर्फ। अब क्या है कि अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना है तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी चाहिए हमको और प्राइजेस के ब्रेकआउट भी चाहिए। ऐसा नहीं हुआ और प्राइस डाउन साइड की ही तरफ पलट गया। तो हमने क्या किया, जितनी भी क्वांटिटीज़ थी हमारी eight fifty five point three zero पर ही सारी क्वांटिटीज़ हमने निकाल दी थी। अगर हम समराइज़ करते हैं इंडसइंड बैंक को तो हायर टाइम फ्रेम पर देखा है एक सपोर्ट रेंज का हमने वेट किया, एक सपोर्ट पर आ जाने के बाद में प्राइस के अंदर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, मतलब सपोर्ट्स एक ठीक ठाक सपोर्ट्स थे हमारे। ये प्रीवियस डाटा को देखते हुए हमने एक सपोर्ट रेंज मार्क की थी। उसके बाद में लोअर टाइम फ्रेम्स की कंफर्मेशंस, लोअर टाइम फ्रेम की कंफर्मेशंस का मतलब यहाँ पर लोस प्रोटेक्टेड हाइस के ब्रेकआउट। अब ये लोस प्रोटेक्टेड हाइस के ब्रेकआउट जितनी आसानी से हम बोल दे रहे हैं या जितनी आसानी से हम आपको समझा रहे हैं, एक्चुअली ये इतना आसान नहीं है। आपको बहुत सारी प्रैक्टिस की डिमांड यहाँ पर होगी, बहुत सारा समय मार्केट में दोगे आप, तब जाकर के लोज और हाइस प्रोटेक्शन आपको समझ में आएंगे। कुछ एक कैंडल्स फॉर्मेशंस होती हैं उनको देखना होता है, वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस होती हैं उनको देखना होता है, लेवल्स की अपनी IDENTIFICATION होता है, उन लेवल्स को आइडेंटिफाई करना होगा आपको, तब जाकर के एक सही ट्रेड, एक सही दिशा में एक सही ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे। आई थिंक आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर कल के दिन कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो आप लोगों के साथ हम उसको शेयर करेंगे। एंड आज का ये ट्रेड इंडसइंड बैंक एक अच्छा ट्रेड था, बहुत अच्छा मूव हमने इंडसइंड बैंक के अंदर से कैच। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। अब हम लोग कल के दिन मिलते हैं, so we will meet again.